गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। माफ़ कीजिएगा, सुबह किसी कारणवश में जो वोकैबुलरी है अपलोड नहीं कर पाया, कर पाया टाइमली, क्योंकि जो पढ़ाई होती है कंसिस्टेंसी की चीज़ होती है, रेगुलरिटी बहुत ज़रूरी होनी चाहिए पढ़ाई में, तभी कुछ बात बनेगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपनी वोकैबुलरी की बिना किसी देरी से। हमारा जो पहला एडिटोरियल दिया गया था आज का, उसका हेडिंग है at home on children orphaned by COVID nineteen. और आई होप, आई होप आपने दोनों एडिटोरियल अब तक तो पढ़ ही लिए होंगे, वोकैब भी आपने कहीं से देख ही लिया होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला जो एडिटोरियल दिया गया वो, अ, कोविड नाइन्टीन से जो चिल्ड्रन, अ, ऑर्फन्ड हुए हैं, अनाथ हुए हैं, उनके बारे में दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन भी आया इसके रिगार्डिंग। तो काफ़ी सारी बातें कही गई हैं, आप, आपने पढ़ ही लिया होगा एडिटोरियल में। तो शुरुआत करते हैं चलिए वोकैबुलरी की। पहला वर्ड है आज का ऑर्फन्ड। ऑर्फन्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। ऑर्फन्ड का मतलब होता है ऐसा बच्चा जिसके कि माता पिता ना हो, गुजर गए हो, अनाथ हो या जो यतीम हो, ऐसे बच्चे को बोला जाता है orphaned. An orphan is a child whose parents are died, that is called orphaned. Synonyms आप देख लीजिए, फादरलेस, पेरेंटलेस, बिरीव्ड और मदरलेस। फादरलेस, पेरेंटलेस, बिरीव्ड और मदरलेस, इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है पेरेंटेड और ओन्ड। पेरेंटेड और ओन्ड इसके एंटोनिम्स हैं ऑर्फन्ड वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, she was orphaned by when she was three and went to live with her grandparents. कि जब वो तीन साल की थी वो अनाथ हो चुकी थी और उसके बाद उसके जो, आ, वो अपने किसके साथ रही, अपने दादा दादी के साथ वो रहती है। अगला हमारा शब्द है इनेट। इनेट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इनेट का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो स्वाभाविक रूप से हो, जन्मजात कोई गुण होना या स्वाभाविक रूप से कोई चीज होना, कुछ एक चीजें स्वाभाविक रूप से होना, उसे बोला जाता है इनेट। एंड इनेट क्वालिटी और ability is one that a person is born with, that is called innate. Synonyms आप देख लीजिए, इनबॉर्न, इनहेरेंट, नेचुरल और इंट्रिंसिक। इनबॉर्न, इनहेरेंट, नेचुरल और इंट्रिंसिक, इसके एंटोनिम्स है लर्न्ड, एक्वायर्ड, एक्सट्रिंसिक और एक्सीडेंटल। लर्न्ड, एक्वायर्ड, एक्सट्रिंसिक और एक्सीडेंटल, इसके एंटोनिम्स हैं इनेट वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, Indians have an innate sense of fairness, कि जो हम भारतीय होते हैं हम एक सहज प्रवृत्ति होती है निष्पक्षता की, निष्पक्षता से पूर्ण व्यवहार करना, मतलब एकदम से निष्पक्ष रहना, वो हमारे इंडियंस की क्या है, क्वालिटी है, सहज प्रवृत्ति है। अगला हमारा शब्द है जेनरोसिटी। जेनरोसिटी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। जेनरोसिटी वर्ड का मतलब होता है उदारता होना, दानशीलता होना, दयालुता, दयालुता होना, उसे बोला जाएगा generosity. If you refer to someone's generosity, you mean that they are generous, especially in doing or giving more than is usual or ex- expected. That is called generosity. Synonyms आप देख लीजिए, kindness, benevolence, charity और unselfishness. Kindness, benevolence, charity और unselfishness, इसके synonyms हैं। Antonyms है greed, selfishness, harmness और एवराइस, माफ कीजिएगा, अवराइस।
ग्रीड, सेल्फिशनेस, हार्मलेस और एवराइज इसके एंटोनिम्स हैं जेनरोसिटी वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, there are stories about his generosity, the massive amounts of money he gave to charities. कि उसके कोई व्यक्ति है, उसकी कहानियां हैं उसकी दयालुतापन की, उसकी उदारशीलता की। क्यों? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बड़ी मात्रा में धन जो है वो, मनी जो है वो चैरिटी के रूप में देता था, दान करता था, इसलिए उसकी उदारता की बहुत सारी कहानियां हैं। अगला हमारा शब्द है एम्पावरिस्ट। एम्पावरिस्ट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एम्पावरिस्ट का मतलब होता है बहुत ज़्यादा गरीबी होना, निर्धनता होना, कंगाल हम बोल सकते हैं, या फिर किसी पर्सन का शक्तिहीन हो जाना, उसे भी बोला जाएगा impoverished. Something that impoverishes a person or country makes them poor, that is called impoverished. Synonyms आप देख लीजिए, पुअर, डेस्टिट्यूट, पेनीलेस और नीडी। पुअर, डेस्टिट्यूट, पेनीलेस और नीडी। एंटोनिम्स है रिच, प्रॉस्परस, अफ्लुएंट और मनीड। रिच, प्रॉस्परस, अफ्लुएंट और मनीड इसके एंटोनिम्स हैं एम्पावरिश्ड वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, we need to reduce the burden of taxes that impoverish the economy, कि हमें इस तरह के जो कर हैं टैक्सेस के बर्डन को, भार को कम करने की आवश्यकता है, जो कि इसके जिसके भार के कारण बहुत ज़्यादा बर्डन, इतने सारे टैक्सेस है जिससे कि हमारी जो इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था है, वो शक्तिहीन होती जा रही है। अगला हमारा शब्द है बिनाइंग। बिनाइंग यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। बिनाइंग का मतलब होता है ये वही दयालु और उदार होना बहुत ज़्यादा, उसे बोला जाएगा benign. You use benign to describe someone who is kind, gentle and harmless, that is called benign. Synonyms आप देख लीजिए, काइंड, बेनेवोलेंट, हार्मलेस और जेंटल। काइंड, बेनेवोलेंट, हार्मलेस और जेंटल इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है हॉस्टाइल, मैलिग्नेंट, बैड और हार्श। हॉस्टाइल, मैलिग्नेंट, बैड और हार्श इसके एंटोनिम्स हैं बिनाइंग वर्ड के। एग्जाम्पल है, they are normally a more benign audience, कि सामान्य रूप से वो कैसी ऑडियंस थी, बिल्कुल एकदम से सामान्य रूप से दयालु प्रवृत्ति की जो क्या थी ऑडियंस थी, श्रोतागण थे। अगला हमारा शब्द है मिल्यू। मिल्यू वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। मिल्यू का मतलब होता है जिस वातावरण में हम रह रहे हैं, कोई किसी भी बात की स्थिति या हालात, जिस तरह के हालात हैं, वातावरण, स्थिति या हालात, उसे बोला जाएगा milieu. Your milieu is the group of people or activities that you live among or are familiar with. That is called milieu. Synonyms आप देख लीजिए, environment, setting, background और surroundings. Environment, setting, background और surroundings. Antonyms है advantage, break, calm और certainty. Advantage, break, calm और certainty इसके antonyms हैं milieu word के। एग्जाम्पल है they stayed safe and happy within their own social milieu, कि वो जो अपना उनका सामाजिक वातावरण है उसमें वो लोग सेफ हैं और वो खुश रहते हैं। अगला हमारा शब्द है अनस्क्रूपुलस। अनस्क्रूपुलस वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अनस्क्रूपुलस का मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसा कोई व्यवहार जो अनुचित हो, अनैतिक हो, विवेक विवेकहीन हो।
उसे बोला जाता है अनस्क्रूपलस, जिसे एक्सेप्ट ना किया जा सके। बीइंग डिसऑनेस्ट, क्रूअल और unfair in order to get what you want, मतलब जिस ऐसे व्यवहार को जिसे स्वीकार ही ना किया जा सके, जो अनैतिक हो, विवेकहीन, विवेकहीनता हो जिसमें, उसे बोला जाएगा अनस्क्रूपलस। सिनोनिम्स आप देख लीजिए, unprincipled, dishonest, crooked, corrupt. Unprincipled, dishonest, crooked और करप्ट इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है गुड, मॉरल, स्क्रूपुलस और एथिकल। गुड, मॉरल, स्क्रूपुलस और एथिकल इसके एंटोनिम्स हैं अनस्क्रूपुलस वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, these kids are being exploited by very unscrupulous people. जो ये बच्चे हैं इनका एक्सप्लॉयटेशन किया गया है, किसके द्वारा किया गया है भाई, बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया गया है इनको, जो इस तरह के अनैतिक जो लोग हैं उनके द्वारा। यहाँ से हमारा दूसरा एडिटोरियल शुरू हो रहा है। दूसरे एडिटोरियल का हेडिंग है encouraging accord on global minimum tax. तो ये टैक्स की बात बारे में बात कही गई है, कॉमन टैक्स के बारे में बात कही गई है पूरे देशों के बीच। अभी जो मिनिस्ट्रियल की जी, जी सेवन की अभी मीटिंग हुई है, जो फाइनेंशियल जो फॉर फाइनेंशियल जो मतलब जो वित्तीय मंत्री होते हैं सभी देशों के, उनके बीच एक मीटिंग हुई है। तो इसके बारे में एडिटोरियल में बातें कही गई तो, तो ये भी आपने पढ़ लिया होगा। इसका पहला वर्ड है कॉफर्स। कॉफर्स यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कॉफर्स का मतलब होता है सरकार का कोई राजकोष, जिसको हम बोलते हैं खजाना कोष, उसे बोला जाएगा coffers. The amount of money that a government and organisation has available to spend, that is called coffers. Synonyms है ट्रेजरी, एक्सचेकर, पर्स और फंड्स। ट्रेजरी, एक्सचेकर, पर्स और फंड्स इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है एरियर्स, डेप्ट, डेप्ट्स और लायबिलिटी। एरियर्स, डेप्ट, डेप्ट्स और लायबिलिटी इसके एंटोनिम्स है कॉफर्स वर्ड के। एग्जांपल देख लीजिए, large coffers full of gold jewellery were dug out from the excavation site. ये एक्सकवेशन भी न्यू वर्ड है, एक्सकवेशन बोलते हैं खुदाई को। जो खुदाई वाली साइट थी, जहां खुदाई हो रही थी, वहां बहुत सारी मात्रा में क्या मिला भाई, गोल्ड की जो ज्वेलरी थी, जब वो खोदा गया तो उसमें से वो खजाना प्राप्त हुआ उस एक्सकवेशन साइट से। ये न्यू वर्ड है, देख लीजिएगा ध्यान से, खुदाई वाली जो साइट थी वहां से। अगला हमारा शब्द है मिटिगेट। मिटिगेट यहाँ पे नाउन की वर्ब, माफ कीजिएगा, वर्ब की तरह यूज हुआ है। मिटिगेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ की जो प्रॉब्लम है कोई, तो वो प्रॉब्लम को कम करना, या किसी भी चीज़ की सीरियसनेस को, सीरियसनेस को, पेनफुल को कम करना, शांत करना, that is called mitigate. To mitigate something means to make it less unpleasant, serious और painful, that is called mitigate. Synonyms आप देख लीजिए, एलिविएट, रिड्यूस, ईज और लेसन। एलिविएट, रिड्यूस, ईज और लेसन इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है एग्रावेट, इंक्रीज, इंटेंसिफाई और वर्सन। एग्रावेट, इंक्रीज, इंटेंसिफाई और वर्सन इसके एंटोनिम्स हैं।
मिटिगेट वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, institutional investors are looking to mitigate risks by increasing allocations to private markets. जो इंस्टीट्यूशनल्स बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो, वो अपने रिस्क को कम करने के लिए क्या कर रहे हैं, अपनी जो फंड्स की जो एलोकेशन है वो कहाँ लगा रहे हैं, प्राइवेट मार्केट्स में। वो अपने जो फंड्स है वहाँ पे वो शिफ्ट कर रहे हैं उन अपने फंड्स को, अपने पैसों को, उससे कि वो रिस्क अपना कम कर रहे हैं बाजार में। अगला हमारा शब्द है एग्जैसरबेटेड। एग्जैसरबेटेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एग्जैसरबेटेड का भी मतलब होता है किसी भी समस्या को और ज्यादा से बढ़ा देना, मुश्किल को और ज्यादा बढ़ा देना, कम करने, कम करने की बजाय और ज्यादा उसमें विघ्न डाल देना, बाधाएं डाल देना, और ज्यादा उसको बिगाड़ देना, ज्यादा खराब कर देना सिचुएशन को, उसे बोला जाएगा, उसे बोला जाएगा exacerbated. If something exacerbates a problem or bad situation, it makes it worse. Synonyms आप देख लीजिए, aggravated, worsened, increased और worsen. Aggravated, worsened, increased और worsen इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है eased, assuaged, alleviated और appeased. Eased, assuaged, alleviated और appeased इसके एंटोनिम्स हैं exacerbated के। एग्जाम्पल है if management forces its view, it will only exacerbate the conflict with the labor union. कि जो मैनेजमेंट है, जो मैनेजमेंट में लोग बैठे हुए हैं, यदि जो अप-, उनके विचार हैं, अपने जो उनके व्यूज हैं वो जबरदस्ती थोपने की कोशिश करेंगे तो ये प्रॉब्लम को और अधिक बिगाड़ देगा, जो कि पहले से ही कन्फ्लिक्ट चल रहा है उनके, उनका लेबर यूनियन के साथ, तो उसको और ज्यादा से वो बिगाड़ देगा। अगर वो अपने विचार थोपने की कोशिश करेंगे तो स्थिति और ज्यादा बिगड़ जाएगी। अगला हमारा शब्द है डिस्टॉर्शंस, और ये आज के the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द था। डिस्टॉर्शंस वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डिस्टॉर्शंस का मतलब होता है किसी भी चीज में किसी तरह की कोई विकृति पैदा कर देना, मतलब उसको चेंज कर देना, उसमें कोई कमी उत्पन्न कर देना, तोड़ना मरोड़ के रखना, कि कोई हमारे पास फैक्ट है या कोई चीज है उसको एज इट इज ना कहना, उसमें मतलब चेंजेस करके बोलना, जैसी कोई स्थिति है उसको ऐसी ना बताना, गलत करके पेश करना उसको, उसमें कोई किसी तरह का कोई व्यवधान उत्पन्न कर देना या तोड़ना मरोड़ना, विकृति पैदा कर देना किसी चीज में, that is called distortions. Distortion is, distortions is the changing of something into something that is not true और not acceptable, that is called distortions. Synonyms आप देख लीजिए, एबरेशंस, डिफॉर्मिटीज, contortions और deformations. Aberrations, deformities, contortions और deformations इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है accuracies, beauties, clarities और करेक्शंस। एक्यूरेसीज, ब्यूटीज, क्लैरिटीज और करेक्शंस इसके एंटोनिम्स हैं डिस्टॉर्शंस वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख लीजिए, do not distortion the comment of the Supreme Court, की जो सुप्रीम कोर्ट की कोई जजमेंट है या कोई किसी तरह की कोई स्टेटमेंट दी है सुप्रीम कोर्ट ने, कोई निर्णय, कोई डिसीजन सुना है, तो उसमें से किसी भी तरह का डिस्टॉर्शन पैदा ना करें, मतलब विकृति पैदा ना करें। तो आई होप आपकी, आपको आज की the Hindu editorial vocabulary अच्छी तरह समझ में आई होगी। तो इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.